बढ़का गाउं विधायक अमबा प्रसाद ने लियो जलेवन भारत से खास बाक्चीत में कहा कि पार्टी नेत्रित वो अगर मंत्री मंडल में जगाह देती है तो जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूँ लोग सभाचुनाओं में सामान्य सीटों में कॉंग्रेस की हार की वज़ास प्रत्याश्यों के चैयन और टिकट देने में हुई देरी दोनों रही है हमारे साथ इस बग बाक्चित करने के लिए अमबा प्रसाद हैं कॉंग्रेस की बढ़का गाउं से विधायक अमबा जी एक बर्थ खाली है कॉंग्रेस कोटे का और उसको लेकर तरह तरह के क्यास लगाया जा रहे हैं कई नाम चर्चा में हैं अमबा प्रसाद का भी नाम चर्चा में है पार्टी का जमेदारी है यह हमारा मतलब इस पर हम कितना भी कुछ विचार करें यह सब अर्टी समय के लिए अगर मौका मिलता है तो आप तयार हैं उस चीज को लिए कि निके जासा कि हमने बोला कि मुझे कोई मतलब वैसा कुछ इन सब चीजों के पीछे दोड़ने का जरुरत नहीं जहारकन के संदर में मेरा सवाल था क्योंकि समाने सीटों पर आप जीत नहीं पाएं आप हर सीट का आखड़ा निकाल के देख लीजए हर सीट का कमी तो कहीं ना कहीं अलग लेवल पे भी हुई है हम लोगों के तरफ से भी कमी हुई है कैंडिडेट को लेट से कहीं टिकेट मिला है इस बार हजारी बाग का सीट निका सकता है कहीं सीटे मतलब पॉजिटिव प के कैंडिडेट के चैन में भी चूक हो गई चैरा कोई और होता तो तस्मीर कुछ और होती हम यह बोल रहे हैं कि लोगों में कारेकर्टाओं में थोड़ा वक्त लगता है किसी को समझेश्मेंट की कमी के वज़र से और क्योंकि सब्चेक प्रत्याशी नहीं पहुंच रहे तो वह उत्सा मतलब जो था वह बहुत ज़्यादा मतलब रिजर्ट में कंवर्ट नहीं हो पाया तो थी काकरी सवाल चलते चलते ले लेते हैं देश में लगातार एक्जाम कंड़क्ट हो रहे हैं यूजी सी नेट का हो नेट का हो परचा लीख हो जा रहा है और पूरे चात्र जो हैं वह सड़क पर हैं आप इन चीजों को कैसे देख रहे हैं क्योंकि आपकी पार्टी भी पूरे देश में इसको लेकर आंदोलन कर रही है जी देखे आज तो पूरे देश भर में नीट पेपर लीक मामले पर भी और पूराने समय में भी इस तरह की बहुत सारी घटना सब्सक्राइब अपने आप के साथ नजर मिला सके हमेशा हमारा ऐसा ही सिधानत है शुक्रिया हमबा हमसे बाच्चित करने के लिए केमरावन राजा के साथ राकेश कुमार न्यूज 11 राची लाइक और शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूज 11 भारत सच है तो दिखेगा